Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं हूं अंकिता, आपकी English एजुकेटर, और आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूं class 9th English Beehive का चैप्टर 6 my childhood. और आज हम कवर करने वाले हैं इस चैप्टर के extract based questions. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और जो सबसे पहला एक्सट्रैक्ट है, जो पैसेज है, वो क्या है? वो है During the annual Sri Sita Ram Kalyanam ceremony, our family used to arrange boats with a special platform for carrying idols of the Lord from the temple to the marriage site situated in the middle of the pond called Ram Tirth, which was near our house. यहाँ पर कलाम बता रहे हैं किसके बारे में? श्री सीताराम कल्याणम सेरेमनी के बारे में, यानी एक ऐसा हिंदू त्यौहार जो कलाम के घर के नज़दीक ही जो एक पॉन्ड था और उसमें एक आइलैंड जो था जिसे राम तीर्थ कहा जाता है, वहाँ पर इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। और यहाँ पे जो राम और सीता की मूर्ति हैं उन्हें मंदिर से इस तीर्थ स्थल पर लाने का जो काम है वो कलाम के पिता किया करते थे। अपनी बोट में वो इन मूर्तियों को रख के एक प्लेटफॉर्म रखते थे पहले, उसके ऊपर उन मूर्तियों को रखते थे और फिर इस नाव के ज़रिए वो इन मूर्तियों को इस स्थल पर लेकर आते थे, मैरिज, मैरिज साइट पर लेकर आते थे। और इसी मैरिज साइट को क्या कहा जाता है? राम तीर्थ। अब देख लेते हैं कि इस पैसेज से या इस एक्सट्रैक्ट पर कौन-कौन से क्वेश्चंस बनते हैं। पहला क्वेश्चन है, What was the annual event held in Rameswaram? यानी हर साल या सालाना तौर पे कौन सा फेस्टिवल बन-, मनता था, मनाया जाता था रामेश्वरम में? वेल, श्री सीताराम कल्याणम सेरेमनी, यानी the annual event held in Rameswaram was Shri Sitaram Kalyanam ceremony. यही तो वो त्योहार है, यही तो वो मौका है जो हर साल मनाया जाता था रामेश्वरम में। एक बहुत ही इजी आंसर है स्टूडेंट्स। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। Where did the boats carry the idols of the Lord? Lord है यहाँ पर प्रभु राम और सीता। माता सीता कहना और भी सही रहेगा कि प्रभु राम और माता सीता, इनकी जो आइडल्स थे, ये जो मूर्तियां हैं, उन्हें कहाँ लेकर जाया जाता था? Where did the boats carry them? यानी उन्हें कहाँ लेकर जाया जाता था, यानी उस जगह का नाम क्या था, वो जो पॉन्ड था उसे राम तीर्थ कहा जाता है। और देखिए, The boats carried the idols of the Lord in the middle of a pond on the site of the marriage or ceremony or function. अब इसका स्पेसिफिक नाम क्या था, शायद इसे लेकर क्वेश्चन आगे आएगा। अभी सिर्फ इतना बताना है आपको कि बेसिकली वो वहाँ कहाँ उन्हें लेकर जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find a word from the passage that means images of God. भगवान की मूरत, इसका कौन सा नाम है?
आइडल्स स्टूडेंट्स। आइडल्स ही वो नाम है जिसका मतलब होगा इमेजेस ऑफ गॉड या, अ, आइडल्स ऑफ लॉर्ड। ये यूज़ करा गया है हमारे इस पैसेज में। और इमेजेस ऑफ, अ, गॉड का मतलब होता है भगवान की मूरत। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन या पैसेज की ओर। साथ में मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है where did the boats carry the idols of the Lord, अगर आप इसमें एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जोड़ना चाहते हैं तो इसमें आप राम तीर्थ बिल्कुल लिख सकते हैं। एक्स्ट्रा नेवर हर्ट्स, यानी कभी भी अगर कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन थोड़ी बहुत हमें देनी है तो उसमें कोई बुराई नहीं है। बेसिकली इस क्वेश्चन का डायरेक्ट आंसर तो राम तीर्थ नहीं है। कहाँ लेकर जाते थे या उस जगह को क्या कहा जाता था, दो अलग-अलग बातें हैं। लेकिन अगर आप लिखना चाहें कि उसे राम तीर्थ कहा जाता था, there is no harm in that. Alright, चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चंस की ओर। हमारा अगला पैसेज है, During the annual Sri Sita Ram Kalyanam ceremony, our family used to arrange boats with a special, plat- special platform for carrying idols of the Lord from the temple to the marriage site situated in the middle of the pond called Ram Tirth, which was near our houses. Events from the Ramayana and from the life of the Prophet were the bedtime stories my mother and grandmother would tell the children in our family. Basically इस पैराग्राफ में यही समझाया जा रहा है कि कितने अलग-अलग धर्म के लोग एक साथ अलग-अलग फेस्टिवल्स में पार्टिसिपेट करते हैं, या स्टोरीज जो जिस धर्म का है उसे उसी धर्म की कथाएं या स्टोरीज नहीं सुनाई जाती, बल्कि हर धर्म की कथाएं सुनाई जाती हैं। अब देख लेते हैं इस पर क्या-क्या क्वेश्चंस बनते हैं। How did the speaker's family help in Shri Sita Ram Kalyanam ceremony? यानी जो स्पीकर है कौन है? एपीजे अब्दुल कलाम। तो कलाम के माँ-बाप जो हैं, उनके माता-पिता, उनका परिवार श्री सीताराम कल्याणम सेरेमनी में किस तरीके से सहायता करता था? वेल, उनके पिता एक फेरीमैन थे, यानी नाविक थे, और अपने बोट पर उन आइडल्स को बैठाकर, उन रख कर, एक प्लेटफॉर्म पे वो आइडल्स को रखकर एक जगह से दूसरी जगह वो लेकर जाते थे। और वो जगह कैसे? जो मंदिर है, जो टेंपल है, जहाँ पर ये मूर्तियाँ रखी हैं, वहाँ से इन मूर्तियों को लेकर, और जो तीर्थ स्थल है जिसका नाम है राम तीर्थ, वो पानी से होकर उसका रास्ता होता है, तो अपनी नावों में उन्हें रखकर लेकर जाते थे और इसी तरीके से सहायता करते थे। और जितने भी राम और सीता के जो अलग-अलग कथाओं को वहाँ पर प्रदर्शन भी किया जाता था, बहुत ज़्यादा इंजॉय किया जाता था, उसमें भी वो पार्टिसिपेट करते थे। इसका रिटन एक्सप्लेनेशन है, the speaker's family used to help in Sita Shri Sita Ram Kalyanam ceremony by arranging boats with a special platform for carrying idols. ये आइडल्स ही किसके आइडल्स या मूर्तियां हैं? राम और सीता के। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
What light does the passage throw on speaker's family? जिस तरीके से इस पैसेज में लिखा गया है तो क्या पता चलता है हमें इसकी जो स्पीकर की जो फैमिली है उसके बारे में क्या पता चलता है, यानी अब्दुल कलाम के परिवार के बारे में क्या पता चलता है। बेसिकली यही पता चलता है कि कोई भी धर्म भेद, धर्म या जाति भेद इनमें नहीं ही है। देख लेते हैं इसका written explanation. The passage shows that the speaker's family is a truly secular family which respected other religions also. यहाँ पे स्टूडेंट्स ये लिखना कि जाति भेद में विश्वास नहीं रखते थे, they didn't believe in cultural differences and something like that, इतना आपको एक्सटेंड कर कर लिखने के बजाय अगर आप सिर्फ ये लिखेंगे कि they were a secular family, ये भी अगर आप लिखेंगे it would be sufficient, क्योंकि सेक्युलर का मतलब ही यही होता है कि अलग-अलग धर्म जाति ये सबको एक साथ बांध कर चलना और एक ही समझना उन्हें। ऑलराइट, चलिए बढ़ते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Find the word in the passage which means the same, the place where some event take place. यानी हमें एक ऐसा वर्ड ढूंढना है जिसका अर्थ हो एक ऐसी जगह जहाँ पे कुछ इवेंट्स होते थे। ये वही जगह है, ये वही स्थल की बात हो रही है जहाँ पे श्री सीताराम कल्याणम सेरेमनी होती थी। और ये कौन सी जगह है, जो शब्द इसके लिए यूज़ किया गया है वो है मैरिज साइट, इसका नाम है रामतीर्थ। तो जो साइट है, बेसिकली साइट जो है, it will be the correct answer students. इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला पैसेज है, After school, we went home and told our respective parents about the incident. Lakshman Shastri summoned the teacher and in our presence told the teacher that he should not spread the poison of social inequality and communal intolerance in the minds of innocent children. He bluntly asked the teacher to either apologize or quit the school and the island. Not only did the teacher regret his behavior, but the strong sense of conviction Lakshman Shastri conveyed ultimately reformed this, uh, young teacher. Basically ये स्कूल में हुए उस इंसिडेंट के बारे में बात की जा रही है जो अब्दुल कलाम के साथ हुआ था कि एक नए टीचर ने जैसे ही हिंदू और मुस्लिम लड़के को साथ बैठे देखा तो एक मुस्लिम लड़के को उठा के पिछली बेंच पर भेज दिया और ये मुस्लिम लड़का और कोई नहीं एपीजे अब्दुल कलाम थे। और जो हिंदू लड़का था, जब घर पे जाके दोनों ने अपने अपने माता-पिता को ये बात बताई तो उस हिंदू लड़के के पिता ने, जिनका नाम क्या था, लक्ष्मण शास्त्री, उन्होंने अच्छे से डांट कर समझाया इस टीचर को, जो नए टीचर थे, कि इस तरीके का जहर समाज में फैलाने की और छोटे बच्चों के कच्चे दिमाग में डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। और इसी हरकत ने, उनके इसी डिसीजन ने ये जो नए टीचर हैं उनकी सोच को पूरी तरीके से बदल दिया, ट्रांसफॉर्म कर दिया और वो एक नई और अच्छी विचारधारा के साथ वो आगे बढ़े। अब हम चलते हैं उन क्वेश्चंस की ओर जो इस एक्सट्रैक्ट पर बने हैं। पहला क्वेश्चन है, What brought about a change in the teacher? यानी टीचर में बदलाव कैसे आया? लक्ष्मण शास्त्री की डांट से। तो इसका एक्सप्लेनेशन होगा, the strong sense of conviction that Lakshman Shastri conveyed brought about a change in the teacher. इसका मतलब है strong sense of conviction. Conviction का बेसिकली मतलब होता है कि जो भी बात आप कह, कह रहे हैं, जो भी काम आप कर रहे हैं, उसमें आपका शत प्रतिशत विश्वास होना, यानी इस तरीके से किसी बात को कहना कि आप खुद उस बात को पूरी तरीके से मानते हैं, स्वीकार करते हैं और जो कह रहे हैं वो एकदम एकदम सही है। इस 100% कन्विक्शन के साथ जब लक्ष्मण शास्त्री ने कुछ बातें इस नए टीचर को कही और समझाने के तौर पे भी कही, या कह सकते हैं डांटने के तौर पे कही कि अगर आपको यहाँ रहना है तो क्षमा मांगिए और अगर आप क्षमा नहीं मांग सकते तो इस स्कूल को और इस जगह को छोड़कर इसी वक्त चले जाइए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं ये बताना चाह रहे हैं कि हमें एक ऐसे टीचर की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है जो टीचर जाति और धर्म में भेदभाव करना सिखाए और ये ऊंच नीच का जो अंतर है वो लोगों को या बच्चों को सिखाए कि समाज में जो सोशल इनइक्वालिटी होती है उसका पाठ बच्चों को पढ़ाए। लक्ष्मण शास्त्री को ये बिल्कुल नहीं चाहिए था और इसीलिए उन्होंने क्या सिखाया, यही कहा, इतना अच्छा उदाहरण पेश किया कि ऐसे टीचर की हमें कोई आवश्यकता है ही नहीं और इसे ही हम कहते हैं strong sense of conviction that Lakshman Shastri conveyed brought about a change in the teacher. पूरी तरीके से बदलाव लेकर आ गया उस टीचर में। अब देखते हैं कि और कौन से क्वेश्चन बनते हैं इस पैसेज पर। What kind of society did the speaker live in? Speaker कौन है यहाँ? हमारे एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम किस तरीके की सोसाइटी में रहते थे? यहाँ पर बेसिकली दो तरीके की ही कम्युनिटीज़ या कहेंगे कि रिलीजन्स को मेजरली दिखाया गया है। एक है मुस्लिम और दूसरे हैं जो हिंदू, ऑर्थोडॉक्स हिंदू जो हैं, इनके बारे में। तो इस तरीके की कम्युनिटी में रहते थे जहाँ सब मिलजुल कर भी रहते थे और कुछ हिस्सों में सेग्रीगेशन भी था। ये है इसका एक written explanation. The speaker lived in a society which was truly secular, which was truly सेक्युलर, यानी सिर्फ दो ही इंसिडेंट्स ऐसे हुए थे जहाँ पर, अ, जो भेदभाव था, एक न्यू टीचर ने और एक जो साइंस टीचर थे अब्दुल कलाम के, शिव सुब्रमण्यम अय्यर, उनकी वाइफ जो बहुत ही कंजर्वेटिव थी, ये दो ही लोगों ने एक ऐसे उदाहरण पेश किए थे कलाम के सामने इस समाज में जहाँ जाति और धर्म का भेदभाव उनमें था। बाकी ऐसी जगह पर कलाम रहते थे, ऐसे समाज में रहते थे जहाँ सब सेक्युलर थे, यानी सब हर धर्म को बराबर का मान सम्मान दिया करते थे। अब बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Find the word or phrase in the passage which means strong opinion or belief. इस पर तो ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है ही नहीं स्टूडेंट्स, क्योंकि इसके पह-, पिछले से पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको वही बताया कि a strong sense of conviction, conviction ही वो वर्ड है, या स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ कन्विक्शन भी आप लिखेंगे तो बिल्कुल सही होगा, जिसका अर्थ है स्ट्रॉन्ग ओपिनियन और बिलीफ, यानी कोई भी ऐसी चीज़, ऐसी कोई बात या ऐसा कोई विचार जिस पे आप पूरी तरीके से बहुत ही बलपूर्वक आप भरोसा करते हैं, जिसे आप मानते हैं, ठीक है, उसी ही कहा जाता है कन्विक्शन या स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ कन्विक्शन। इसी के साथ अब हम आगे बढ़ते हैं और ये है हमारा अगला stanza. His wife watched us from behind the kitchen door. I wondered whether she had observed any difference in the way I ate rice, drank water, or cleaned the floor after the meal. When I was leaving his house, Shiv Subramaniam invited me to join him for dinner the next weekend. Observing my habitation, this is hesitation. Hesitation. He told me not to get upset, saying, once you decide to change the system, such problems have to be confronted. When I visited his house next week, Siv Subramaniam Iyer's wife took me inside her kitchen and served me food with her own hands. ये वही स्टैंजा या वही पैराग्राफ है इस चैप्टर में जहाँ पे, अ, शिव सुब्रमण्यम की जो वाइफ हैं वो किचन के पीछे, डोर के पीछे खड़े होके ऑब्जर्व कर रही थी कलाम को कि वो किस तरीके से खाना खा रहे हैं, किस तरीके से पानी पी रहे हैं और किस तरीके से खाना खाने के बाद उन्होंने जो फ्लोर है उसे साफ़ किया है, यानी फ्लोर पे बैठ के ये लोग खाना खाते थे। जब उन्होंने देखा कि इनके खाने पीने में कोई भी अंतर नहीं है, बल्कि ये उसी तरह खाते हैं, उसी तरह पानी पी रहे हैं जिस तरह वो खुद या कोई भी और, तो फिर किस प्रकार का भेदभाव है ये। और इसीलिए जब कलाम को दोबारा अय्यर ने, या साइंस टीचर जो ये हैं शिव सुब्रमण्यम अय्यर, उन्होंने जब दोबारा कलाम को अगले हफ्ते बुलाया तो हालांकि कलाम तो हेजिटेट कर रहे, अ, महसूस कर रहे थे, झिझक रहे थे, लेकिन जब वो दोबारा आए तो जो, अ, ये कंजर्वेटिव वाइफ हैं, शिव, अ, शिव सुब्रमण्यम अय्यर की जो वाइफ हैं, उन्होंने बहुत अच्छे से कलाम को वेलकम किया और बहुत ही अच्छे से उन्हें खाना सर्व भी किया और बहुत ही प्रेम से उन्हें खाना खिलाया। ये है इस पैसेज का मीनिंग। अब हम देख लेते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस बनते हैं इस पैसेज से। Why did the teacher's wife watched them from behind the kitchen door? क्यों जो वा-, अ, टी-, उन टीचर की जो वाइफ हैं उन्होंने क्यों, अ, किचन डोर के पीछे से वो देख रही थी, ऑब्जर्व कर रही थी? देखिए, अधिकतर करके ये जो सोशल बैरियर्स होते हैं ना, वो धारणाएँ होती हैं, यानी वो कब कोई रियलिटी नहीं होती। हम एक परसेप्शन बना लेते हैं अपने दिमाग में। परसेप्शन का ही मतलब होता है धारणा बना लेना। तो हम एक परसेप्शन बना लेते हैं अपने दिमाग में कि ये व्यक्ति तो ऐसा होगा, वो व्यक्ति ऐसा होगा, अगर ये इस धर्म का है तो ये होगा, अगर ये उस जाति का है तो इस तरीके से बर्ताव करता होगा। और हम क्यों बना लेते हैं ये धा-, अ, धारणा? लोगों की बातें सुन सुन के या जिस तरीके के रूमर्स होते हैं। रूमर्स का मतलब क्या होता है? रूमर्स का मतलब है किसी भी बात को फैला देना, अफवाह, यानी उसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं होता। तो अर्थ ये है कि किसी की बातें सुन सुन के, समाज में कोई बातें सदियों से चली आई हैं कि ये इनका बर्ताव तो ऐसा ही होता है, वैसा ही होता है, तो एक समय के बाद वो सारी अफवाहें सच लगने लग जाती हैं। We start believing in those rumours, और ये बहुत मुश्किल हो जाता है कि उन रूमर्स को हम, अ, रियलिटी जो समझने लगे हैं, रियलिटी से बाहर निकल के हम अंडरस्टैंड करें कि ये सिर्फ अफवाह है, वास्तविकता से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ पर यही देखने के लिए, कलाम को ऑब्जर्व करने के लिए, या ये कहें कि एक मुस्लिम लड़के को ऑब्जर्व करने के लिए वो किचन डोर के पीछे छुपकर देख रही थी उन्हें। और इसका रिटन एक्सप्लेनेशन है, the teacher's wife believed in the segregation of different people. Segregation मतलब अलग-अलग भागों में बांट देना। <coughs> Excuse me. She did not want APJ Kalam to enter her kitchen and serve food. She has a result hid behind kitchen door and saw everything. यानी वो नहीं चाहती थी कि, अ, कलाम जो हैं वो उनकी किचन में आए और खाना खाएं। So she has, she as a result hid behind kitchen door and saw everything. वो फिर भी सब देखना चाहती थी कि ये किस तरीके से खाना खा रहा है, इसके उठने बैठने का सलीका या इसका पूरी तरीके से आचरण क्या है, क्या बिहेवियर है। So she wanted to know, she wanted to observe the way Kalam was behaving and she wanted to know कि is there any difference, is there any different way of eating और ड्रिंकिंग। यही सब जानने के लिए वो दीवार, अ, गेट के पीछे, डोर के पीछे छिप गई थी। अब देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन को।
Why was the narrator hesitant to eat food with a Hindu family? Hindu family के साथ नरेटर, नरेटर कौन है? कलाम। वो इस हिंदू फैमिली के साथ खाना खाने में क्यों असहज महसूस कर रहे थे? असहज का मतलब hesitant. Why he was hesitant और why he was not so comfortable to eat with a Hindu family? Well, Kalam wasn't hesitant. Actually, the entire scenario, the entire environment, atmosphere in that science teacher's house, that scenario was very uncomfortable and very awkward for Kalam. So that is why he was hesitating to come again. यानी जो वो बिल्कुल भी वेलकमिंग एनवायरनमेंट नहीं था। Science teacher's wife didn't welcome properly, तो इसलिए बहुत बुरा लग रहा था कलाम को कि वो यहाँ पर हैं और जो साइंस टीचर हैं, इनकी जो वाइफ हैं, <clears throat> वो नहीं चाहती हैं कि मैं यहाँ आऊँ। तो वो दोबारा जब उन्हें बुलाया गया तो वो बहुत अनकंफर्टेबल फील कर रहे थे। वो जानते थे कि इस घर में जो दो लोग रहते हैं उनमें से एक व्यक्ति तो बिल्कुल भी नहीं चाहता कि मैं इस घर में आऊँ, इसीलिए उन्हें बहुत अजीब लग रहा था, कलाम को बहुत अजीब लग रहा था कि मैं दोबारा आऊँगा, दोबारा मेरे साथ इसी तरीके से भेदभाव किया जाएगा, मुझे रोका टोका जाएगा कि तुम मेरे किचन में नहीं आओ। ये, ये सोच लेना, ये, ये फील होना कि मैं कहीं अगर चला जाऊंगा तो वो जगह अपवित्र हो जाएगी, किसी को भी अनकंफर्टेबल और हेजिटेंट कर सकता है स्टूडेंट्स, आपको भी, मुझे भी। और इसीलिए कलाम भी बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील कर रहे थे। वो नहीं चाहते थे कि दोबारा उन्हें ऐसी सिचुएशन से गुजरना पड़े और इसीलिए वो इतने हेजिटेंट थे, इतना हेजिटेट कर रहे थे। The narrator felt hesitant to eat food with a Hindu family because he felt he was not welcomed in the family. और किसके द्वारा वेलकम नहीं है उनका? जो साइंस टीचर हैं शिव सुब्रमण्यम अय्यर, उनकी वाइफ द्वारा इनका जो वेलकम है वो नहीं होगा। वो बिल्कुल नहीं चाहती हैं कि जो कलाम है उनके घर आए। लेकिन पहले ही एक एक्सपीरियंस के बाद वो बहुत ज़्यादा खुश हुई थी जब कलाम दोबारा आए थे और वो चाहती थी कलाम यहाँ आए और उन्हें अपनी गलती का भी एहसास हुआ था। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। Find the word from the passage that means to deal with. इस पैसेज में से आपको कोई ऐसा वर्ड ढूंढ कर निकालना है जिसका मतलब है टू डील विद, और यही है confronted one day he invited me, me to his home for a meal. His wife was horrified at the idea of a Muslim boy being invited to dine in her ritually pure kitchen. She refused to serve me in her kitchen. ये मैंने आपको यहाँ इसलिए लिख कर दिया है ताकि आप इस इसी हिस्से में से वो वर्ड है जहां आपको पता चलेगा कि टू डील विथ का क्या मतलब होता है। डील विथ का मतलब कि किसी चीज़ को किस तरह से संभालना है, किस तरह से सामना करना है उसका। तो कौन सा है जो पहला ही वर्ड है ना, confronted. Confronted is the word जिसका मतलब जो है वो है टू डील विद, किसी चीज़ से डील करना, किसी चीज़ को हैंडल करना, उसका सामना करना, उसी को ही कहते हैं हम कन्फ्रंटेड। कि अगर आपने कोई चीज़ करने की ठान ली है तो जो भी समस्याएं आएंगी, जो भी चैलेंजेस आएंगे, आपको उन चैलेंजेस को तो फेस करना ही पड़ेगा। आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि मुझे सक्सेस भी चाहिए लेकिन कोई बाधाएं नहीं आनी चाहिए, ऐसा नहीं हो सकता है स्टूडेंट्स। बाधाएं आती हैं, उन्हें फेस करना पड़ता है, कन्फ्रंट करना पड़ता है, डील करना पड़ता है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। और बढ़ते हैं अब हम हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Siv Subramaniam Iyer was not perturbed, nor did he get angry with his wife, but instead served me with his own hands and sat down beside me to eat his meal. ये कलाम कह रहे हैं कि जो मेरे साइंस टीचर हैं शिव सुब्रमण्यम अय्यर, उनकी वाइफ ने जो हरकत की, उसके बाद जो मेरे साइंस टीचर हैं ना तो वो नाराज़ हुए, ना वो गुस्सा हुए, ना डिस्टर्ब से लग रहे थे, अपसेट लग रहे थे कि देखो मेरी वाइफ ने क्या हरकत की, मैंने जो गेस्ट बुलाया था मेरे गेस्ट का अपमान कर दिया। इस तरीके की कोई हरकत नहीं, इस तरीके का कोई बिहेवियर नहीं कर रहे थे वो। इनफैक्ट उन्होंने क्या किया, उन्होंने मुझे खाना परोसा। कलाम कह रहे हैं उन्होंने मुझे खुद अपने हाथों से खाना परोसा, मेरे साथ में बैठकर खाना खाया भी। तो वो बहुत खुश भी थे इस बात से, अचंभित भी थे कि ऐसा हो जाएगा, क्योंकि वो ऐसा कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे। तो यही इस पैसेज में बताया गया है। अब देख लेते हैं इस पैसेज से क्या-क्या क्वेश्चंस बने हैं। Who is he and me in the first sentence? यानी ये जो पहला ही सेंटेंस है उसके अंदर जो ही है वो कौन है और जो मी है वो कौन है। ही तो है सिर्फ सुब्रमण्यम अय्यर जो साइंस टीचर हैं कलाम के, ठीक है। और मी कौन है? मी है एपीजे अब्दुल कलाम। मी यहाँ पर ये समझ में आ रहा है क्योंकि ये ऑटोबायोग्राफी है इनकी, तो खुद को जब संबोधित करना होगा तो मी कह कर ही करेंगे। <clears throat> तो जो ही है, he is Shiv Subramaniam Iyer and me is Abdul Kalam. Alright, अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Why was his wife horrified? वो क्यों डर गई थी उनकी वाइफ? वेल, किसकी वाइफ है ये? साइंस टीचर शिव सुब्रमण्यम अय्यर की वाइफ है ये। और ये इसलिए हॉरिफाई हो गई थी क्योंकि इन्हें पता चला कि उनके घर पे एक मुस्लिम लड़का डिनर करने के लिए आने वाला है। सबसे पहले तो उनके दिमाग में यही हो गया कि अगर कोई मुस्लिम लड़का यहाँ आएगा तो मेरी किचन और मेरा घर तो अपवित्र हो जाएगा, ऊपर से यहाँ बैठकर खाना भी अगर खाएगा तो ये तो अधर्म है उनके अकॉर्डिंग। क्यों? क्योंकि वो एक कंजर्वेटिव महिला रही हैं।
लेकिन जब धीरे धीरे उन्हें ये समझ में आया और वो इन भ्रांतियों से बाहर निकली कि इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, it makes no difference at all कि भले ही वो मुस्लिम है, भले ही वो कोई हिंदू है या किसी और धर्म का है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये इंसिडेंट ऑल्दो बहुत ही एम्बैरेसिंग रहा था एपीजे अब्दुल कलाम के लिए, लेकिन इस एक्सपीरियंस की वजह से जो ये कंजर्वेटिव महिला हैं उनमें तो ट्रांसफॉर्मेशन आया ही, उन उनमें तो एक रिफॉर्मेशन आया। बेसिकली मुझे कहना चाहिए कि उनका एटीट्यूड बदला, उनकी जो ख्यालात थे उनमें सुधार हुआ, सिर्फ बदले ही नहीं सुधार हुआ। और कहीं ना कहीं एपीजे अब्दुल कलाम के भी जो ये एक इंसिडेंट, ये जो एक्सपीरियंस हो रहा था, उसका अंत बहुत ही बढ़िया हुआ। अब देखते हैं इसका written explanation. His wife was horrified at the idea of serving food to a Muslim boy in her kitchen, यानी अपने किचन में एक मुस्लिम लड़के को खाना खिलाने के ख्याल से ही वो हॉरिफाई हो गई। चलिए अगला क्वेश्चन है, find the word from the passage that means agitated या एजिटेटेड या अपसेट। एगिटेटेड के दो प्रोनाउंसिएशन हैं स्टूडेंट्स, एक तो है एगिटेटेड और दूसरा है agitated, and both are correct, alright. और या फिर अपसेट। अपसेट और एगिटेटेड में से ऐसा कौन सा वर्ड है पैसेज में से जो इनके मीनिंग को बताता है? It is again very easy. पहली बात तो ये कि ये पैसेज ही आपको जो दिया गया है बहुत छोटा सा पैसेज दिया गया है, तो hopefully it will be easier for you to identify. लेकिन फिर भी अगर आप नहीं बता पा रहे हैं तो लेट मी टेल यू, जो वर्ड है परटर्ब्ड, परटर्ब्ड इसी का मीनिंग होता है अपसेट हो जाना, परटर्ब्ड। और अगर आपको याद हो तो मैं आपको ये भी बता दूं कि during the explanation of this chapter मैंने इसका मीनिंग आपको बहुत अच्छे से बताया था, तो I am sure जिन स्टूडेंट्स ने मेरा एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो देखा है उन्हें इसका, इस वर्ड का मीनिंग आइडेंटिफाई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं इस क्वेश्चन पे इतना वक्त भी इसलिए बिता रही हूँ क्योंकि मैं आपको बता दूँ वोकैबुलरी से जुड़े हुए जो क्वेश्चंस होते हैं वो ज़रूर से ज़रूर आते हैं एग्जाम्स के अंदर अभी, <clears throat> इसलिए it's very important for you to start preparing accordingly. Why? जैसे जैसे आप सीनियर क्लासेस में जाएंगे स्टूडेंट्स, अगर आपकी वोकैबुलरी अभी से ही अच्छे से बनने लगी वो बहुत बढ़िया बिल्डअप हो जाएगी, क्योंकि एक साथ हज़ार वर्ड्स याद करना इज़ नॉट पॉसिबल, लेकिन धीरे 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 साल भर में सौ वर्ड्स तो याद किए ही जा सकते हैं ना। And it is very easy. उनको एक एक करके सीखते चलिए इन क्वेश्चंस के थ्रू, आपके चैप्टर्स के थ्रू। कभी-कभी मैं आपको अलग से भी सिखा देती हूँ वर्ड्स आपकी वोकैबुलरी बिल्ड करने के लिए। तो it is very important to improve and build your vocabulary as much as possible, जितना हो सके उतना। ऑलराइट, अब ये हुआ हमारे सभी क्वेश्चन आंसर्स का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस और वोकैबुलरी वाले क्वेश्चंस भी मैं आपको आंसर करवा चुकी हूँ। आई होप ये सब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अब कहीं पर कैसा भी कोई भी डाउट है तो स्टूडेंट्स आप हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इसी के साथ हमारा ये वीडियो अभी एंड होता है। और आखिर में आपको याद दिला दूं कि magnet brains आपके लिए लेकर आता है हाई क्वालिटी कंटेंट और एजुकेशन और नॉलेज के साथ साथ ये सभी टॉप कोर्सेज, वो भी एकदम free of cost. E notes और ई बुक्स के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको वीडियोस का एक्सेस चाहिए तो आप www.magnetbrains.com पर भी विजिट कर सकते हैं। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और magnet brains को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you so much.